हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to my channel. तो आज मैं जा रही हूँ garden of dreams. ये एक बड़ा ही क्यूट सा कैफ़े है और बड़ी वहाँ पे बहुत सारी ग्रीनरी है, बहुत सुंदर है और उनका मेन्यू जो है वो भी काफ़ी फैंसी है। तो मैंने सोचा आज वो थोड़ा डिस्कवर किया जाए। तो यहाँ से कुछ पाँच मिनट दूर है, तो चल के जाना है। वॉकिंग पाँच से सात मिनट I think लगेंगे। तो मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए, मैं दिखाती हूँ वहाँ पे आपको जाके कि वहाँ पे क्या है, कैसा है। ठीक है, काफ़ी सुंदर कैफ़े है वो। चलो, तो हम garden of dreams पहुँच गए हैं। यहाँ से एंट्री है। एंट्री एकदम प्रॉपर पूरा ग्रीनरी है।
तो जैसा कि इस जगह का नाम है garden of dreams, तो बिल्कुल वैसा ही है। ऐसा लग रहा है मस्त किसी अच्छे गार्डन में आए हो। ये एक बड़ा सा वुडन गेट है, इसके अंदर जाना है। दोनों तरफ बहुत सारे ग्रीन पेड़ पौधे हैं, अच्छा लग रहा है। पता है प्रॉब्लम क्या है गोवा में कि दिन के टाइम ना बहुत गर्मी होती है, तो बीच पे तो जाना जाने का मन ही नहीं करता है। तो इस तरह के कैफ़े में जाके बैठ जाओ, चिल करो आराम से शाम तक, और शाम को सनसेट के टाइम पे आप वापस बीच पे जा सकते हो। तो इस तरह के कैफ़े काफ़ी सही रहते हैं क्योंकि पेड़ पौधे ना तो मतलब ठंडा रहता है, गर्मी नहीं लगती है। It's nice. यहाँ की वाइब बहुत अच्छी है, काफ़ी चिल वाइब है, काफ़ी कलरफुल है, वेरी नाइस। और सबसे अच्छी चीज़ यहाँ पे ये है कि यहाँ पे बहुत पेड़ पौधे हैं, मतलब अगर कोई नेचर लवर है तो उसके लिए तो जन्नत है। इस तरह की जगह मेट्रो सिटीज़ में तो जनरली नहीं मिलती क्योंकि इतनी बड़ी जगह होती नहीं है। तो it's very fancy. हम्म, ये मेरा खाना आ गया। तो मैंने मंगाया था बर्गर, कोल्ड कॉफ़ी और एक कोई मैंने जूस मंगाया था। तो मेरा बर्गर देखने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, खा के देखते हैं कैसा है। हम्म, it's yummy, अच्छा है। चलो कोल्ड कॉफ़ी ट्राई करते हैं। कोल्ड कॉफ़ी ओके ओके है, आई I mean mean, मतलब इससे बेटर कोल्ड कॉफ़ी मिल जाती है, बट I think यहाँ पर ना मोस्टली हेल्दी चीज़ों के लिए ज़्यादा फेमस है। लेकिन मुझे क्रेविंग हो रही थी अच्छा सा बर्गर खाने की और कोल्ड कॉफ़ी पीने की, तो मैंने ये मंगाया। बट अच्छा लग रहा है, काफ़ी कलरफुल, नाइस, काफ़ी सारे पेड़ पौधे हैं, मतलब मुझे तो काफ़ी पसंद आया।
और दिन के टाइम पे ना समझ नहीं आता कि क्या करो, तो अगर आप Arambol Beach में हो ना तो आप यहाँ पर आ सकते हो। ये पूरा पता है बेड है। आ, तब मेरे जब मैं आई थी तो तब ये अवेलेबल नहीं था, अभी खाली हो गया है। तो यहाँ पे आप आराम से पड़े रहो, खाओ, सो जाओ, तो डे आउट के लिए काफ़ी अच्छा है। दिन के टाइम अगर कुछ समझ नहीं आ रहा है ना, यहाँ पे आ जाओ गर्मी में। तो यहाँ पे पेड़ पौधों की वजह से थोड़ी ठंडक भी रहती है, खाओ पियो आराम करो। बुक्स वगैरह हैं, आप बुक्स पढ़ सकते हो। तो टाइम पास करने के लिए काफ़ी सही जगह है, मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में बहुत जल्दी आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। Bye, take care, bye bye.